हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel R R M classes में। तो इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं संस्कृत साहित्य को। तो संस्कृत साहित्य में आते हैं जैसे महाकाव्य है, नाटकाव्य है, गीति काव्य है, चंपू काव्य है। तो इसमें से हम नाट्य साहित्य को आज पढ़ेंगे। साहित्य के सभी प्रकारों में रूपक या नाट्य श्रेष्ठ माना जाता है। इसकी रचना को कवित्व की अंतिम सीमा कहा जाता है। नाटकांतम कवित्वम। रूपक में गद्य पद्य दोनों का मिश्रण तो रहता ही है। इसे सुनने के अतिरिक्त देखा जाता है। श्रव्य की अपेक्षा दृश्य का अधिक सघन प्रभाव होता है। भरत ने नाट्यशास्त्र में कहा कि नाट्य संसार में सब कुछ रसमय होता है। रस के बिना यहाँ कुछ भी प्रवृत्त नहीं होता। न ही रसादृते कश्चिदप्यर्थः प्रवर्तते। कोई व्यक्ति किसी भी रुचि का क्यों न हो, उसे अपना अनुकूल विषय नाट्य जगत में अवश्य मिल जाएगा। इसीलिए कालिदास की प्रशंसा की है। नाट्यम भिन्न रुचेर्जनस्य बहुधाप्येकम समाराधनम। यह कालिदास ने मालविकाग्निमित्रम में कहा है। काव्य को संस्कृत काव्य शास्त्रियों ने दृश्य और श्रव्य के रूप में दो वर्गों में रखा है। दृश्य काव्य के दो भेद होते हैं, रूपक तथा उपरूपक। दस रूपक दस और उपरूपक अठारह प्रकार के होते हैं। तो रूपकों का प्रमुख भेद नाटक है, जो अपने अर्थ का विस्तार करके सामान्यतः आधुनिक भारतीय भाषाओं में नाट्य मात्र या दृश्य काव्य मात्र यानी ड्रामा का अर्थ देता है। धनंजय ने नाट्य रूप और रूपक इन तीन शब्दों के प्रयोग के हेतुओं का निरूपण किया है, जो वस्तुतः एकार्थक है। विविध पात्रों की अवस्थाओं का चतुर्विध अभिनय आंगिक, वाचिक, सात्विक तथा आहार के द्वारा जब नट अनुकरण करता है तो इसे नाट्य कहते हैं। तो अब हम नाटक को पढ़ लेते हैं। नाटक का कथानक प्रसिद्ध इतिहास या पुराण में निर्दिष्ट होता है। इसका नायक विख्यात वंश में उत्पन्न राजर्षि या राजा रहता है। उसे धीरोदात्त श्रेणी का होना चाहिए। कभी कभी वीर रस या श्रृंगार रस के अनुरूप वह धीरोद्धत या धीर ललित भी हो सकता है, किंतु धीर प्रशांत नहीं। श्री कृष्ण जैसे दिव्यादिव्य नायक भी होते हैं। नाटक का मुख्य रस श्रृंगार या वीर होता है। एक यो भवेदंगी श्रृंगारो वीर यो वा। अन्य सभी रसों का यथावसर प्रयोग किया जाता है। नाटक में पाँच से लेकर दस अंक तक रखे जाते हैं। उसमें कथानक का स्वाभाविक विकास दिखाने के लिए पांच अर्थ प्रकृतियाँ, जिसमें बीज, बिंदु, पताका, प्रक्रिया और कार्य, पांच अवस्थाएं, इसमें आरंभ, प्रयत्न, प्रत्याशा, नियताप्ति और फलागम तथा इनके योग से होने वाली पांच संधियां, जिसमें मुख, प्रतिमुख, गर्भ, विमर्श और निर्वहन यथासाध्य रखी जाती हैं।
जिस नाटक में इन सब के प्रयोग के साथ दस अंक हों, उसे महानाटक कहते हैं। बाल रामायण, हनुमान नाटक आदि महानाटक हैं। नाटक की अंतिम संधि में अद्भुत रस का प्रयोग हो, इससे रोचकता आती है। कार्यो निवर्हणे अद्भुतः। नाटक की रचना गोपुच्छाग्रवत होनी चाहिए, अर्थात आरंभ और अंतम सूक्ष्म यानी पतला हो, मध्य भाग स्थूल यानी दीर्घ हो। क्रमशः कार्यों का संक्षिप्त उपसंहार होना चाहिए। नाटक को काव्य मात्र में श्रेष्ठ कहा गया है। काव्येषु नाटकम रम्यम नाटकांतम कवित्वम। भास कालिदास भवभूति शूद्रक आदि के नाटक संस्कृत जगत में विख्यात हैं। तो ये तो नाटक था जिसके बारे में हमने आपको थोड़ी सी जानकारी दी है। अब हम प्रकरण के बारे में थोड़ा सा पढ़ेंगे। इसका कथानक कवि कल्पित होता है। प्रायः लोक कथाओं से कथानक लेकर इसकी रचना की जाती है। इसका नायक धीर प्रशांत कोटि का मंत्री, ब्राह्मण या वणिक में से कोई एक होता है। अमात्य विप्र वणिजामेकम कुर्याच्च नायकम, तो ये दस रूपक में कहा गया है। जैसे मृच्छकटिक में ब्राह्मण में चारुदत्त था वणिक कोटि का, और ये मालती माधवम में अमात्य तथा पुष्पदूतिका में वैश्य नायक है। इसमें नायिका दो प्रकार की होती हैं, कुलीना और वैश्या। वैश्या को गणिका भी कहते हैं। किसी प्रकरण में कोई एक ही नायिका रहती है। तो जो शूद्रक का जो ग्रंथ है, यानी जो प्रकरण है मृच्छकटिकम, तो इसमें इसकी जो नायिका है वही एक वैश्या है जो बसंत सेना है। जैसे मालती माधवम में तो किसी में दोनों प्रकार की नायिकाएँ होती हैं, जैसे मृच्छकटिक में। धूर्त, जुआरी, विट, चेट आदि अनेक पात्रों से युक्त प्रकरण संकीर्ण कहलाता है। यह नाट्य दर्पण में कहा गया है। नायिका के आधार पर प्रकरण में 21 भेद कहे गए हैं। रस की दृष्टि से इनमें श्रृंगार रस प्रधान होता है। तो यहाँ जो ऊपर मृच्छकटिक में दोनों प्रकार की नायिकाओं की बात की है, तो ये उसमें जो बसंत बसंत सेना थी या चारुदत्त की प्रेमिका थी, वह एक वैश्या थी, और धूर्ता जो कुलीना थी, कुलीना वर्ग की नायिका थी, वह उसकी चारुदत्त की पत्नी थी। तो ये हमने प्रकरण को पढ़ लिया है। अब हम पढ़ेंगे भाण को। इसमें कोई अत्यंत चतुर तथा बुद्धिमान विट अपने या दूसरे के अनुभव के आधार पर धूर्त के चरित्र का वर्णन करता है। यह एक अंक तथा एक ही पात्र का रूपक है। वह पात्र विट ही रहता है जो आकाश भाषित के रूप में स्वयं प्रश्न उत्तर, उक्ति प्रत्युक्ति का प्रयोग करता है। इसमें मुख्य और निर्वहण संधियाँ रहती हैं, अन्य संधियाँ नहीं। जिसमें हमने नाटक को पढ़ लिया, प्रकरण को और भाण को। अब हम पढ़ेंगे प्रहसन। यह हास्य रस प्रधान रूपक होता है जिसमें कथानक कल्पित रहता है।
इसमें धर्म का पाखंड करने वाले जैन बौद्ध साधुओं, केवल जाति से ब्राह्मण कहलाने वाले धूर्तों एवं सेवक सेविकाओं का चरित्र दिखाया जाता है। प्रहसन में वेशभूषा तथा भाषा की विकृति से ही हास्योत्पादन होता है। भाड़ के समान इसमें भी दो संधियों, मुख एवं निर्वहन एवं दस लास्यांगों का प्रयोग होता है। विश्वनाथ ने इसमें एक या दो अंक माने हैं। प्रहसन के तीन भेद होते हैं, शुद्ध, विकृत और संकीर्ण। तो ये प्रहसन हो गया। अब हम डिम को पढ़ेंगे। डिम, इसका कथानक प्रसिद्ध होता है। नाटक की कैसकी वृत्ति वर्जित है। शेष तीनों वृत्तियां भारती, सात्वती, आरभटी प्रयुक्त होती हैं। इसमें नायक, देवता, गंधर्व, यक्ष, राक्षस आदि होते हैं जो मानवेतर हैं। भूत, प्रेत, पिशाच आदि पात्रों का भी इसमें समावेश होता है। उद्धत कोटि के सोलह पात्र इसमें रहते हैं। इसका प्रधान रस रौद्र होता है। माया, इंद्रजाल, युद्ध, भगदड़ आदि के दृश्यों से यह भरा होता है। विमर्श संधि का प्रयोग नहीं होता। इसमें चार अंक रहते हैं। भरत ने त्रिपुरदाह नामक डिम का उल्लेख किया है। तो ये हो गया डिम। अब हम व्यायोग को पढ़ेंगे। व्यायोग, इसका कथानक इतिहास प्रसिद्ध होता है जो किसी विख्यात उद्धत व्यक्ति भीम, दुर्योधन आदि पर आश्रित होता है। तो ये भीम और दुर्योधन धीरोद्धत कोटि के नायक हैं जो मतलब गुस्सैल होते हैं और क्रोधी टाइप के होते हैं। इसमें गर्भ एवं विमर्श नामक संधियां नहीं होती। रसों की दीप्ति डिम के समान होती है। इसकी कथावस्तु एक दिन की घटनाओं से संबद्ध होती है। इसमें एक ही अंक रहता है तथा पुरुष पात्रों की संख्या अधिक होती है। भास का मध्यम व्यायोग इसका प्रमुख उदाहरण है। तो भास के जो तेरह नाटक हैं उसमें से एक नाटक है मध्यम व्यायोग, जिसे व्यायोग कहा गया है। तो ये तो हो गया व्यायोग। व्यायोग में भी एक अंक होता है डिम की तरह, जैसे डिम में एक होता है। अब हम समावकार को पढ़ेंगे। इसका इतिवृत्त इतिहास पुराण में प्रसिद्ध होता है, जिसमें देवताओं और दैत्यों की कथा होती है। कैसकी को छोड़कर अन्य वृत्तियां एवं विमर्श को छोड़कर अन्य संधियां होती हैं। इसमें तीन अंक रहते हैं, जिस जिनमें तीन बार कपट, तीन बार धर्म अर्थ काम का श्रृंगार एवं तीन बार पात्रों में भगदड़ दिखाई जाती है। इसके पात्र देवता और दानव होते हैं, जिनकी संख्या बारह होती है। सभी वीर रस से भरे रहते हैं और सबको पृथक पृथक फल मिलता है। बिंदु नामक अर्थ प्रकृति एवं प्रवेशक नामक अर्थोपक्षेपक का इसमें प्रयोग नहीं किया जाता। नाट्यशास्त्र में समुद्र मंथन नामक समावकार के अभिनय का उल्लेख है। भास के पंचरात्र में भी कुछ लक्षण मिलते हैं। तो ये पंचरात्र है, ये भी भास के तेरह नाटकों में से एक नाटक है। तो ये से हमने पढ़ लिया, ये क्या था, समावकार। अब हम पढ़ेंगे वीथी। वीथी क्या होती है?
तो वीथी यह श्रृंगार रस युक्त एक एकांकी रूपक है, यानी एकांकी रूपक है। इसके कई लक्षण भाण के समान हैं, जैसे केवल दो संधियां, मुख और निर्वहन होना, श्रृंगार रस का सूच्य होना। तो ये वीथी है। अब हम अंक को पढ़ेंगे। अंक, इसे संशय निवारणार्थ उत्सृष्टि का अंक भी कहते हैं, क्योंकि रूपकों के खंड भी अंक होते हैं। इस रूपक भेद में कथानक इतिहास प्रसिद्ध होता है, किंतु कवि उसमें यथेष्ट परिवर्तन भी करता है। भाण के समान संधि, मुख और निर्वहन, भारतीय वृत्ति भाग तथा अंक केवल एक होते हैं। इसके नायक और अन्य पात्र साधारण होते हैं। इसमें करुण रस की प्रधानता होती है, अतः स्त्रियों का रोदन होना चाहिए। पात्रों में वाग्युद्ध एवं जय पराजय की योजना होती है। कुछ आचार्यों ने इसमें एक से लेकर तीन अंकों तक का विधान किया है। तो ये अंक हो गए। अब हम ईहामृग को पढ़ेंगे। ईहामृग, इसका कथानक प्रख्यात और कल्पित का मिश्रित रूप होता है। इसमें चार अंक तथा तीन संधियां होती हैं। इसमें गर्भ और विमर्श संधियां नहीं होती। तो ये ईहामृग था। अब हम उपरूपक को पढ़ेंगे। विश्वनाथ ने अठारह उपरूपकों का यह क्रम रखा है। नंबर एक पर नाटिका, नंबर दो त्रोटक, नंबर तीन गोष्ठी, नंबर चार षट्टक, नंबर पाँच है नाट्य रासक, नंबर छः प्रस्थानक, नंबर सात उल्लास, नंबर आठ काव्य, नंबर नौ प्रियंखड़, नंबर दस रासक, नंबर ग्यारह संलापक, नंबर बारह श्री गदित, नंबर तेरह शिल्पक, नंबर चौदह विलासिका, नंबर पंद्रह दुर्मल्लिका, नंबर सोलह प्रकरणिका, नंबर सत्रह हल्लीस और नंबर अठारह भाणिका। तो अब हम अठारह उपरूपकों में से सबसे पहला जो नाटिका है हम उसे पढ़ेंगे। नाटिका में चार अंक होते हैं। स्त्री पात्रों का बाहुल्य एवं श्रृंगार रस की प्रधानता इसकी विशिष्टता है। इसका नायक धीर ललित श्रेणी का कोई एक प्रसिद्ध राजा होता है। श्रृंगार रस के कारण कैसिकी वृत्ति एवं तदनुकूल गीत, नृत्य, वाद्य, हास्य आदि इसमें दिखाए जाते हैं। इसमें दो नायिकाएं होती हैं, देवी यानी बड़ी रानी तथा मुग्धा यानी कन्या। उदयन को नायक बनाकर श्री हर्ष ने प्रियदर्शिका और रत्नावली नामक नाटिकाओं की रचना द्वारा इस विधा का प्रयोग किया है। जिसमें से प्रियदर्शिका और रत्नावली नाटिका है जो श्री हर्ष की रचना है, जिसमें उदयन नायक हैं जो धीर ललित कोटि के नायक हैं। तो ये नाटिका थी। अब हम षट्टक को पढ़ेंगे। षट्टक भी नाटिका के समान होता है। इसमें संपूर्ण पाठ प्राकृत में होता है। प्रवेशक विष्कम्भक का प्रयोग नहीं किया जाता है। अद्भुत रस का प्राचुर्य होता है। अंगों को जवनिकांतर कहते हैं। राजशेखर की कर्पूर मंजरी षट्टक है। तो ये षट्टक हो गया। अब हम त्रोटक पढ़ेंगे। त्रोटक या त्रोटक में सात या आठ, नौ या पाँच अंक रहते हैं, जिसमें प्रधान रस क्या होता है? श्रृंगार। कालिदास का जो विक्रमोर्वशीयम है वह एक त्रोटक है। अब हम पढ़ेंगे नाट्योत्पत्ति।
संस्कृत दृश्य काव्य का उद्भव कब और किस प्रकार से हुआ, इस प्रश्न का निश्चित समाधान करना कठिन है। फिर भी कुछ सिद्धांतों का परिचय तो दिया ही जा सकता है। भरत का मत। नाट्य विज्ञान पर सर्वप्रथम ग्रंथ है नाट्यशास्त्र ही है, जिसका काल सौ ईसा पूर्व से तीन सौ ईस्वी के बीच माना जाता है। भरत का मत नाट्यशास्त्र में मिलता है कि सभी देवताओं के सभी देवताओं ने मिलकर ब्रह्मा जी से प्रार्थना की कि हमें ऐसे मनोरंजन का साधन प्रदान करें जो दृश्य और श्रव्य दोनों हों, जिसे सभी वर्णों के लोग ग्रहण कर सकें। ब्रह्मा ने इस प्रार्थना पर चारों वेदों से सार भाग लेकर नाट्य वेद के रूप में पंचम वेद का निर्माण किया। इसको नाट्य शास्त्र को पंचम वेद की उपमा दी गई है, तो इसे भी पंचम वेद कहा गया है। नाट्यम वेदम तत्चक्रे चतुर्वेदांग संभवम। उन्होंने ऋग्वेद से पाठ, संवाद, कथोपकथन, सामवेद से संगीत, यजुर्वेद से अभिनय और अथर्ववेद से रस तत्व लेकर नाट्य वेद की रचना की। संवाद सूक्तों से नाट्य की उत्पत्ति। Max Muller, Silva, Levy von Schroeder, Hyrtl आदि यूरोपीय विद्वानों ने यह सिद्धांत दिया कि ऋग्वेद के कतिपय संवाद सूक्त ही नाटकों के प्राचीनतम हैं, प्राचीनतम रूप हैं। इन संवाद सूक्तों में इंद्रमरुत संवाद ऋग्वेद, अगस्त लोपामुद्रा संवाद ये भी ऋग्वेद से लिया गया है। विश्वामित्र नदी संवाद ये भी ऋग्वेद का है। वशिष्ठ सुदास संवाद ये भी ऋग्वेद का है। यम यमी संवाद ये भी ऋग्वेद का है। इंद्र इंद्राणी वृषा कपि संवाद, पुरुरवा उर्वशी संवाद तथा शर्मा पड़ी संवाद प्रमुख हैं। ये सब ऋग्वेद से लिए गए हैं। तो पुरुरवा उर्वशी के बारे में पूछा जाता है परीक्षा में। यूनानी रूपकों से उत्पत्ति। वेबर तथा विंड्स ने संस्कृत यूनानी रूपकों से उत्पत्ति। वेबर तथा विंड्स ने संस्कृत रूपकों का उद्भव यूनानी रूपकों से सिद्ध किया है। जर्मनी के ही विद्वान पिसेल ने इस मत का प्रबल खंडन किया है। पुत्तलिका नृत्य सिद्धांत। प्रोफेसर पिसेल ने यह विचार दिया है कि प्राचीन भारत में कठपुतलियों का नृत्य दिखाया जाता था, उसे ही सजीव रूप देने के लिए मानवों को मंच पर प्रस्तुत करके नाटकों का अभिनय प्रारंभ हुआ। इसे पुत्तलिका नृत्य सिद्धांत कहते हैं। मृतात्म श्राद्ध सिद्धांत यानी वीर पूजा। डॉक्टर रिजवे ने यह मत रखा था कि अपने मृत पूर्वजों के प्रति श्रद्धा प्रदर्शित करने के लिए जिस प्रकार यूनानी दुखांत रूपकों का उद्भव हुआ था, उसी प्रकार भारत में भी अपने दिवंगत वीर पुरुषों के प्रति आदर भाव दिखाने के लिए नाटक अभिनीत होते हैं। रामलीला और कृष्णलीला इसी प्रवृत्ति के पोषक दृष्टांत हैं। अब उत्सव सिद्धांत।
यूरोप के कुछ विद्वानों ने अपने यहाँ होने वाले मेपोल नृत्य को संस्कृत रूपकों का भी प्रथम रूप कहा है। छाया नाटक सिद्धांत। जर्मन विद्वान ल्यूडर्स तथा स्टेन कोनो का मत है कि छाया नाटकों में जो छाया चित्रों का प्रदर्शन होता है वही संस्कृत रूपकों के मूल रूप रहे होंगे। संस्कृत नाट्य की विशिष्टताएँ। भारतीय रूपक मनोरंजन प्रधान आनंद परक होते हैं। भरत ने इसकी व्याख्या की दुखी, श्रांत, शोकाकुल एवं तपाखिन्न लोगों को सही समय पर विश्रांति प्रदान करने वाला यह नाट्य है। दुखार्तानाम श्रमार्तानाम लोकार्तानाम तपस्विनाम विश्रांति जननम काले नाट्यमेतद् भविष्यति। यह भरत मुनि ने अपने नाट्यशास्त्र में इस श्लोक को कहा है। संस्कृत रूपकों में दुखांत की व्यवस्था नहीं है। यहाँ दस प्रकार के रूपक और अठारह प्रकार के उपरूपक होते हैं। इनमें नाटक बहुत लोकप्रिय हैं। प्रकरण, प्रहसन, भाण, नाटिका, षटक आदि भी बहुत संख्या में लिखे गए हैं। इस प्रकार संस्कृत दृश्य काव्य का क्षेत्र व्यापक है। नाट्य भेदों में कथानक प्रसिद्ध या कल्पित भी होता है। संस्कृत रूपकों में कथानक का विकास कुछ सिद्धांतों पर आश्रित होता है। कथानक को अर्थ प्रकृतियों, अवस्थाओं और संधियों में विभक्त किया जाता है। पात्रों की व्यवस्था भी रूपकों के विभाजन का आधार है। मुख्य पात्र नायक और नायिका हैं, जिनको भेदोपभेद माने गए हैं। नायकों को धीरोदात्त, धीरोद्धत, धीर प्रशांत और धीर ललित के रूप में चार प्रकार के नायक बताए गए हैं। संस्कृत रूपकों का पारस्परिक भेद रस प्रयोग के कारण भी है। नाटकों में श्रृंगार, वीर या शांत रस को मुख्य अंगी रस के रूप में रखा जाता है। भवभूति ने करुण रस को प्रधान स्थान दिया है। अन्य सभी रसों को यथोचित निवेश होता है। नाट्यशास्त्रियों ने जीवन की कुछ क्रियाओं का मंचन की दृष्टि से वर्जन किया है। अनुचित, असभ्य और अशुभ दृश्य मंच पर नहीं दिखाए जाते, जैसे युद्ध, मृत्यु, निद्रा, संभोग, शाप, चुंबन, भोजन आदि। भाषा प्रयोग का विधान संस्कृत रूपकों की महत्वपूर्ण विशिष्टता है। भरत ने ही विधान किया था कि उच्च और मध्य वर्ग के पात्रों की भाषा संस्कृत होगी। प्राकृत में भी क्षेत्रीय प्रभेदों के विधान की दृष्टि से सामान्यतः महाराष्ट्री, शौरसेनी, मागधी और अर्धमागधी प्राकृतों का प्रयोग किया गया है। रूपक भी धर्म के उपकरणों का यथेष्ट उपयोग करते हैं, जैसे नांदी या प्रस्तावना में देव स्तुति और भरत वाक्य में आशीर्वाद देना। पाश्चात्य नाट्य विज्ञान में स्वीकृत अन्वृत्ति संस्कृत रूपकों में मान्य नहीं है। संस्कृत रूपकों में रसोद्भावन की दृष्टि से उचित स्थानों पर पद्य प्रयोग किया जाता है। कथनोपकथन का मुख्य रूप तो गद्य ही रहता है, किंतु कुछ आवश्यक स्थलों में रोचकता, प्रकृति वर्णन, नीति शिक्षा, सुभाषित, विस्तृत घटनाओं का संक्षेपण आदि उद्देश्यों से पद्यों का भी प्रयोग होता है। विदूषक का प्रयोग संस्कृत रूपकों में हास्य व्यंग्य के निवेश के लिए तो होता ही है, वह कथानक का भी एक अंग होता है, वह कथा प्रवाह को आगे बढ़ाता है। शुद्ध हास्य की दृष्टि से प्रहसन और भाण नामक रूपक भेद संस्कृत में होते हैं, जिसमें समाज की विसंगतियों पर व्यंग्य होता है।
संस्कृत भाषा के रूपकों के प्रारंभ में प्रस्तावना होती है, जिसमें कवि परिचय के साथ नाटक के अभिनय के अवसर का भी संकेत रहता है। नांदी पाठ से नाटक का प्रारंभ एवं भरत वाक्य से समाप्ति, अंकों की योजना, बीच बीच में विष्कम्भक, प्रवेशक आदि देना, ये सब रचना प्रक्रिया के मुख्य अंग हैं। बीच में मंच से पात्रों का निर्गम, प्रवेश, स्वागत भाषण, जनांतिक भाषण आदि संकेत नाटकों के अभिनय और मंचन को सुविधा युक्त कर देते हैं। संस्कृत वांग्मय के प्रमुख नाट्य ग्रंथ। तो अब हम संस्कृत वांग्मय के प्रमुख नाट्य ग्रंथों को पढ़ेंगे। तो यहाँ पर ग्रंथों के नाम है, यहाँ अंक हैं, यहाँ पर लेखक हैं। तो प्रतिज्ञा यौगंधरायण, इसमें चार अंक हैं और यह भास का नाटक है। स्वप्न वासवदत्ता में छह अंक हैं, भास इसके लेखक है। उरुभंग में एकांकी है उरुभंग, ये भी भास का नाटक है। और दूतवाक्यम एकांकी है भास की। पंचरात्रम में तीन अंक हैं, जिसमें जिसके लेखक भास हैं। बालचरित में पांच अंक हैं, इसके भी लेखक भास हैं। दूत घटोत्कच ये भी एकांकी है भास की। कर्णभारम एकांकी है भास की। मध्यम व्यायोग एकांकी है भास की। प्रतिमा नाटकम में सात अंक हैं, ये भी भास का नाटक है। अभिषेक नाटकम में छः अंक हैं, ये भी भास का नाटक है। अभिमारकम छः अंक का नाटक भास का है। चारुदत्तम चार अंक का नाटक भास का है। तो ये भा भास के प्रमुख तेरह नाटक हैं, जिसमें से दो उदयन पर लिखे गए नाटक हैं और दो रामचरित पर आधारित हैं और सात महाभारत से लिए गए हैं। तो ये चौदह नंबर का जो मृच्छकटिकम प्रकरण है दस अंक का, इसके जो लेखक हैं शूद्रक, जिन्हें सिमुक भी कहते हैं। मालविकाग्निमित्रम पाँच अंक का नाटक कालिदास का है और विक्रमोर्वशीयम एक त्रोटक है पाँच अंक का, ये भी कालिदास का है। अभिज्ञान शकुंतलम सात अंक का नाटक ये कालिदास का है। मुद्रा राक्षसम सात अंक का विशाख दत्त का नाटक है। प्रियदर्शिका नाटिका है चार अंक की हर्षवर्धन की यानी हर्ष की है। और रत्नावली भी एक नाटिका है चार अंक की, ये भी हर्ष की है। और नागानंद नाटक है ये पाँच अंक ये हर्ष का है। और वेणी संहारम छह अंक का नाटक है भट्ट नारायण का है। मालती माधवम एक प्रकरण है, यह भवभूति का है जो दस अंक का है। महावीर चरितम उत्तर रामचरितम ये दोनों नाटक हैं जो सात सात अंक के हैं जो भवभूति के हैं। सारिपुत्र प्रकरण यह एक प्रकरण है नौ अंक का अश्वघोष का है। अनर्घ राघवम मुरारी की रचना है जो सात अंक की है। बाल रामायणम महानाटक है जो दस अंक का है जो राजशेखर का है। बाल भारत प्रचंड पांडव दो अंक का राजशेखर का है। विद्युसाल भंजिका एक नाटिका है चार अंक की राजशेखर की है। कर्पूर मंजरी एक सट्टक है चार अंक का ये राजशेखर का है। कुंदमाला छह अंक का ये दिंगनाग का है। प्रबोध चंद्रोदय छह अंक का कृष्ण मिश्र का है। प्रसन्न राघवम सात अंक का ये जयदेव का है। तो कुछ अन्य नाट्य ग्रंथ और भी हैं जो नाट्य ग्रंथ यहाँ पर उनके नाम दिए गए हैं, यहाँ लेखक हैं। आश्चर्य चूड़ामणि ये शक्तिभद्र का, रामाभ्युदय यशोवर्मा का है। महानाटक हनुमान, हनुमान नाटक दामोदर मिश्र का है। रुक्मणी हरणम वत्सराज की, त्रिपुरदाह भी वत्सराज का है। समुद्र मंथन भी वत्सराज का है। तो ये तीनों रुक्मणी हरणम, त्रिपुरदाह, समुद्र मंथन तीनों वत्सराज के हैं। सौगंधिका हरणम विश्वनाथ का है। सामवतम अंबिका दत्त व्यास का है। दूतांग दूतांगद ये छाया नाटक है, सुभट का है। सुभद्रा परिणय ये भी छाया नाटक है, व्यास रामदेव का है। पार्वती परिणय बाणभट्ट की रचना है। तो संस्कृत साहित्य में हमने इस नाट्य शास्त्र को बहुत ही सरलता से पढ़ा और इस नाट्य ग्रंथों को भी पढ़ा, कौन किसके ग्रंथ हैं।